नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं मीन राशि के जातकों के मन का डर। प्यारे दोस्तों, आज हम ज्योतिष शास्त्र की सहायता से यह पता करेंगे कि आपके मन का सबसे बड़ा डर क्या है। जी हाँ, डर शब्द को सुनकर शायद आपके अंदर का वीर योद्धा जाग उठे और एक स्वर में बोले कि मुझे डर वर नहीं लगता, परंतु देखा जाए तो डर सबको लगता है। जरूरी नहीं कि सभी को डर भूत प्रेतों से लगे। हर मनुष्य को डराने वाली बातें अलग-अलग होती है जो सदैव भविष्य की चिंता करते समय उन्हें डराती रहती है। राशि के अनुसार जन्म कुंडली के द्वादश भावों में छठवें, आठवें और बारहवें स्थान अत्यधिक समस्या देने वाले होते हैं और इनमें डर का निवास स्थान छठवें भाव और आठवें भाव में होता है। छठवें भाव से सामान्य डर ज्ञात होता है और आठवें भाव से अज्ञात और छुपा हुआ डर ज्ञात होता है। छठवें भाव से उत्पन्न डर सीधे सीधे बारहवें भाव को प्रभावित करता है और आपके जीवन में समस्याएं उत्पन्न होने लगती है। आठवें भाव से संबंधित डर आपके दो भाव को प्रभावित करते हैं, जिससे आपके आत्मविश्वास में कमी आती है और आप जीवन में तेजी से सफल नहीं हो पाते। अपने डर पर आप विजय प्राप्त करें और इसके कारणों को समझें, इसलिए आज हम ये वीडियो आपके समक्ष लेकर आए हैं। आज हम बात करेंगे मीन राशि के जातकों के मन के डर के बारे में कि उनके मन में सबसे बड़ा डर क्या है। मीन राशि राशि चक्र में अंतिम राशि है जो कि बारहवें स्थान पर आती है। इस राशि पर बृहस्पति ग्रह का आधिपत्य आता है। पंच तत्वों में यह जल तत्व वाली राशि है। काल पुरुष के शरीर में मीन राशि का अधिकार क्षेत्र पैरों पर होता है। इस राशि के तीन द्रेष्काण है जिनके स्वामी क्रमशः बृहस्पति, चंद्रमा और मंगल ग्रह है, जिसमें बृहस्पति ग्रह ज्ञान, समझदारी, आत्मविश्लेषण, जिम्मेदारी, ख्याति व बड़े दिल का प्रतीक है। चंद्रमा मन की गुप्त चिंता, मन की चंचलता, जल्दबाजी, वैचारिक अस्थिरता व जीवन में मिलने वाले अपमानों का प्रतीक है। मंगल ग्रह शक्ति, नेतृत्व क्षमता, क्रोध, निष्ठा, जिद और साहस के प्रतीक है। जिन जातकों की जन्म कुंडली में बृहस्पति और मंगल की स्थिति शुभ व मित्र राशियों में रहेगी, वो जातक अपने जीवन में उच्च पदों पर रहते हुए जीवन के सभी सुखों का आनंद लेते हैं। और जिन जन्म कुंडलियों में चंद्रमा नीच राशिगत हो, मंगल बारहवें भाव में हो या फिर यह तीनों ग्रह बुरे प्रभाव में शत्रु राशिगत हो, तो जातक की स्थिति जीवन भर दयनीय रहती है। द्रेष्काण में बृहस्पति ग्रह के होने से इनके अंदर बृहस्पति के सभी गुण पाए जाते हैं। बृहस्पति शुद्ध ज्ञान व समझदारी के प्रतीक है और इन दोनों गुणों का विस्तार आपको इनके जीवन की प्रत्येक शाखा पर आसानी से देखने को मिल जाएगा। किसी की बात को सुनते समय की गंभीरता से लेकर अपनी बात को सामने वाले को बताने तक हर क्षण आपको इनके अंदर छुपे ज्ञान और समझदारी के दर्शन होते रहेंगे।
ज्ञान देने और ज्ञान लेने के लिए सदैव तत्पर रहते हैं। बृहस्पति ग्रह के कारण यह किसी भी जटिल से जटिल कार्य को सरलता से सीख जाते हैं। जटिलतम कार्यों को सरलतम रूप से कैसे किया जाए, यह बहुत अच्छे से जानते हैं। सभी प्राणियों के प्रति इनके अंदर विशेष दया व करुणा होती है। यह अपने व अपने परिचित लोगों के जीवन का सदैव विश्लेषण करते रहते हैं। अपने से संबंधित विकारों का स्वयं ही शोधन करते हैं। दृष्टिकोण में चंद्रमा ग्रह होने से इनके अंदर कला और संगीत के प्रति विशेष रुचि रहती है। बुद्धि स्थान पर चंद्रमा का स्वामित्व होने से इनके अंदर चंचलता भी देखी जाती है और इस चंचलता के चलते यह कभी भी अपने विचारों को एक दिशा में स्थिर नहीं रख पाते। वैचारिक अस्थिरता को आप इनका सबसे बड़ा अवगुण भी मान सकते हैं, लेकिन मेरा दृष्टिकोण इस अस्थिरता को वैचारिक आंदोलन का मुख्य कारक मानता है। यह विचार मंथन की तेज प्रक्रिया द्वारा किसी भी कार्य को करने या न करने का निर्णय बहुत जल्दी निकाल लेते हैं, जिसके चलते इनके साथ के लोग इन्हें समझ नहीं पाते। चंद्रमा के चंचल प्रभाव के चलते यह कभी भी किसी परंपरागत कार्य में अपनी दिलचस्पी बनाए रखने में सफल नहीं हो पाते और सदैव परंपरागत कार्यों को परिवर्तित कर नए तरीके से करने के प्रयासों में लगे रहते हैं। देशकोण में मंगल ग्रह के होने से साहस और वीरता इनके अंदर कूट कूट कर भरी होती है, लेकिन यह लोग अपने साहस का प्रदर्शन मल्लयुद्ध में भाग लेकर या किसी से लड़कर नहीं देते। ये लोग बुद्धिमान होते हैं और इस बात को जानते हैं कि लड़ झगड़ कर किसी भी बात को सिद्ध नहीं किया जा सकता, इसलिए विवाद या झगड़े की स्थिति में इनकी मुख्य प्राथमिकता सही तर्क और शाब्दिक विरोध ही होता है। किसी व्यक्ति के जीवन को बचाने की बात जहाँ तक आती है तो यह लोग लड़ाई झगड़े के क्रूरतम स्तर तक भी जा सकते हैं, लेकिन समय और मुद्दे की संवेदनशीलता के आधार को देखते हुए इनका मंगल सदैव बृहस्पति से प्रभावित रहता है, जिसके चलते ये लोग उग्र होने के स्थान पर सहनशीलता का परिचय देते हैं। मीन राशि का चिन्ह दो मछलियों का जोड़ा है, जो कि प्रथम दृश्य में ही जन्म राशि के द्विस्वभावी होने के लक्षण को प्रकट करता है। बृहस्पति ग्रह के आधिपत्य में आने वाली यह दूसरी और भय चक्र की अंतिम राशि है। राशि स्वामी बृहस्पति इनके अंदर वह सभी गुण डालता है, जिसके चलते यह स्वयं का आत्मविश्लेषण करते हुए आध्यात्मिक जीवन की तरफ निरंतर अग्रसर रहें। करुणा, दया और क्षमाशीलता इनके अंदर और सभी राशियों की तुलना में सबसे अधिक होती है। राशि चिन्ह मछलियों का जोड़ा होना इनके जीवन में जीवन साथी के महत्व को दर्शाता है और यह बताता है कि इनका जीवन साथी इनके लिए कितना महत्वपूर्ण है।
जल तत्व वाली यह राशि जल की तरह सरल होती है और जीवन के सरलतम रूप को ही पसंद करती है। इनके विचार, इनका कार्यों को करने का तरीका, बोलने का तरीका, तथ्यों को स्पष्ट करने का तरीका, चलने का तरीका, बैठने का तरीका, आंखों की गति, सभी के बीच के विशेष सामंजस्य और गजब की सरलता आपको देखने को मिलेगी। इनको कितना भी जटिल कार्य दे दीजिए, ये लोग उसको उतनी ही सरलता और सहजता से करते हुए नजर आएंगे कि आप हतप्रभ हो जाएंगे कि यह कैसे संभव है। इस तथ्य को आप इस बात से समझ सकते हैं कि जिस जल के वेग में बड़े-बड़े शक्तिशाली जानवर डूब जाते हैं, उस वेग में मछली किस सरलता से विचरण करती है। ठीक उसी प्रकार से ये लोग भी जटिल से जटिल कार्यों और समस्याओं को सरलता से निपटा लेते हैं। इनके अच्छे गुणों की चर्चा के साथ-साथ लोग इनके अवगुणों की चर्चा भी अक्सर किया करते हैं। इनके जीवन का सबसे बड़ा अवगुण जो कि कई लोग माना करते हैं, वह इनके अंदर से ही प्रकट होता है और वह है विश्वास। विश्वास शब्द ईश्वर से जुड़ा हुआ है, जो कि बृहस्पति ग्रह के कारण इनके अंदर उत्पन्न होता है और यह कोई अवगुण नहीं बल्कि सद्गुण है। यह जिस प्रकार ईश्वर पर विश्वास करते हैं, उसी प्रकार नियम पर आगे बढ़ते हुए यह सभी लोगों पर भी विश्वास करते हैं और यही विश्वास इनके जीवन को नरक समान बना देता है। इनकी सरलता इनको जीवन के उस द्वार पर लाकर खड़ा कर देती है जहां पर यह असहनीय पीड़ा को भोगने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। यह लोग बुद्धिमान तो बहुत होते हैं, लेकिन क्षमाशील उससे भी ज़्यादा बड़े होते हैं। गलती करने के बाद माफ़ी मांगने पर माफ़ भी बहुत जल्दी कर देते हैं और यहीं से एक और विश्वासघात का बीजारोपण हो जाता है। अपने आसपास के लोगों से विश्वासघात मिलते मिलते ये सभी लोगों से एक सुरक्षित दूरी बनाने का प्रयास भी करते हैं, लेकिन इसी बीच इनके ऊपर एक और आरोप लग जाता है और वह अकेलेपन से ग्रसित अहंकारी और घमंडी होने का। लेकिन ऐसा होता नहीं है। जीवन के सरलतम रूप के पक्षधर और प्रेमी यह लोग सदैव सभी लोगों के लिए अच्छा सोचते हैं और जितना भी बन पड़ता है सब करते हैं, लेकिन फिर भी इन्हें जली कटी बातें, अपमान और झूठे आरोपों का सामना करते रहना पड़ता है। विकट परिस्थितियों में भी यह लोग अपने अच्छे प्रयास जारी रखते हैं, लेकिन फिर भी इसे इनकी अच्छाई नहीं बल्कि कमी समझा जाता है और इनका मानसिक शोषण निरंतर किया जाता है। यह लोग अपने परिवार व जीवन साथी को लेकर भी बहुत चिंतित रहते हैं और उनकी ज़रूरतों के लिए और जीवन को उच्चतम स्तर पर ले जाने के लिए रात मेहनत कर सफल होने के प्रयासों में लगे रहते हैं। कितनी भी नकारात्मक स्थिति हो, यह लोग कभी अपने मन की पीड़ा अपने परिवार व जीवन साथी तक नहीं पहुंचने देते और अंदर ही अंदर सभी परेशानियों को चुपचाप सहते हुए घुटते रहते हैं, लेकिन प्रयास करना नहीं छोड़ते।
प्रयासों की यह लंबी और निरंतर चलती श्रृंखला ही इनके मन के सबसे बड़े डर को जन्म देती है। जी हाँ, इनके मन का सबसे बड़ा डर होता है कई इनके द्वारा जो प्रयास इनके परिवार व जीवन साथी के लिए किए जा रहे हैं वह सफल न रह जाएं। कई इन प्रयासों की असफलता जीवन साथी के व्यवहार और सम्मान पर प्रभाव न डाले। कई परिवार या जीवन साथी इस कारण से इनसे अलग न हो जाए। इसी प्रकार से यह डर इनके ऊपर हावी रहता है और यह परेशान रहते हैं। मित्रों, आप भय चक्र की अंतिम राशि हैं जो कि दयालु, क्षमाशील और विश्वास करने पर यकीन करते हैं। ये तीनों गुण परमेश्वर में भी विद्यमान रहते हैं और उसने किसी बड़े उद्देश्य के साथ आपको इस धरा पर जन्म दिया है। आपको यदि जीवन में कोई धोखा देता है तो इसका अर्थ यह है कि वह आपके लायक ही नहीं था, इसलिए ईश्वर ने उस व्यक्ति विशेष को आपके जीवन से निकाल दिया। अपने विश्वास को और मजबूत कीजिए और यह समझ लीजिए कि आपके द्वारा किए गए प्रयास समय और प्रारब्ध के कारण धीरे धीरे ही सफल हो रहे हैं, लेकिन एक दिन सफल जरूर होंगे आप। अंत में एक बात और कहना चाहूँगी कि मनुष्य पर से हो सकता है एक बार को विश्वास टूट जाए, लेकिन ईश्वर पर अपने अटूट विश्वास को बनाए रखिएगा और अपने अच्छे प्रयासों को निरंतर करते रहिएगा। परमेश्वर आपके अंदर के सभी विकारों का नाश करे। आप अपने सभी प्रकार के डरों पर विजय प्राप्त करें।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।